हेलो एवरीवन, मेरा नाम है अमित यादव और आपका स्वागत करता हूं मेरे इस यूट्यूब चैनल Topper Bano में। दोस्तों आज हम क्या पढ़ेंगे, आज हम पढ़ेंगे एक टॉपिक है जो हमारा class ninth history chapter two Socialism in Europe and Russian Revolution chapter का जो हमारा टॉपिक है, the First World War and the Russian Empire. पिछले वीडियो में मैंने आपको बताया था कि जो 1905 का रेवोल्यूशन हुआ था उसमें कैसे हुआ था, कैसे मतलब कि कैसे लोग मतलब कि कौन से लीड किया था, सार को मतलब कि क्या करने पड़े थे, ठीक है, उस पर रिएक्शन क्या था जब 1905 का रिए-, मतलब कि जो रेवोल्यूशन हुआ तो उस पर सार का क्या रिएक्शन था। तो इस चैप्टर में हम देखेंगे कि First World War और Russian Empire के बारे में रिलेशनशिप, ठीक है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। तो जैसे कि आपको पता ही होगा या फिर नहीं पता है तो जान लीजिए कि First World War जो हुआ था 1914 से लेकर 1918 के बीच में हुआ था, ठीक है। First World War और सेकेंड वर्ल्ड वार के बारे में ही तीसरा चैप्टर है, जो कि तीसरे चैप्टर में आपको बहुत ही डिटेल मिलेगा ये सब। तो यहाँ पर आपको मैं पहले बता देता हूँ कि First World War central power और एलाइड पावर के बीच में हुआ था, ठीक है। सेंट्रल पावर और एलाइड पावर के बीच में हुआ था। सेंट्रल पावर क्या था? सेंट्रल पावर जो था उसमें तीन कंट्रीज थी, जर्मन, ऑस्ट्रिया और तुर्की, ठीक है। जर्मन, जर्मनी थी, मतलब जर्मनी, ऑस्ट्रिया और तुर्की थी। और एलाइड पावर में फ्रांस था, ब्रिटेन था, रसिया था, इटली था, रोमानिया था और 1917 में यूएसए भी इस, अ, एलाइड पावर को ज्वाइन करता है। और 1907 में जब यूएसए ज्वाइन करता है तभी ये सेंट्रल, हाँ, सेंट्रल पावर यानी कि जर्मनी, ऑस्ट्रिया और तुर्की को हरा पाते हैं। कौन? एलाइड पावर। तो इसमें जीत किसी की हुई थी ये याद रखिए, एलाइड पावर की जीत हुई थी, ठीक है। कब हुई थी? जब 1970 में यूएसए एंट्री करता है तो 1918 में जीत हो जाती है, ठीक है। तो आपको पीरियड याद रखना है कि 1914 से लेकर 1918 के बीच में First World War हुआ था। अब सबसे पहला बात की मतलब कि इस, इसमें अभी आपको थोड़ा सा ही पढ़ना है। अ, इसके अगले चैप्टर में जो कि हमारा Nazism and, uh, rise of Hitler है, उसमें दोनों, दोनों मतलब कि जो हमारा वार हुआ था उसके बीच में ही मतलब कि उसका कहानी है, तो आपको पढ़ लेंगे वहाँ पर, मतलब कि सब कुछ डिटेल में मिल जाएगा। यहाँ पर अभी याद रखिए कि मतलब कि इन, इनके इनके बीच में हुआ था, ठीक है। तो जो war was popular in Russia and the people supported Tsar Nicholas second. अब यहाँ पर देख सकते हैं कि एलाइड पावर में रसिया भी था, ठीक है, यानी कि जो First World War था उसमें रसिया भी था, सेकेंड वर्ल्ड वार में भी रसिया था। ऐसा नहीं है कि सेकेंड वर्ल्ड वार में नहीं था, रसिया जो था First World War और सेकेंड वर्ल्ड वार के वे में दोनों में था। तो जो रसिया था वो First World War में एलाइड पावर के अंदर था, ठीक है। तो the war was popular, शुरू में तो जो वार था वो बहुत ही पॉपुलर था रसिया में, मतलब कि स्टार्टिंग में तो, अ, सार निकोलस को बहुत लोग बहुत सपोर्ट कर रहे थे कि हाँ वार कर लड़ रहा है, विश्व वार लड़ रहा है, और मतलब कि, अ, मतलब कि बहुत ही पॉपुलर था रसिया में, ठीक है। सार निकोलस जो था अब बहुत ही पॉपुलर हो गया था, ठीक है। लेकिन कुछ समय बाद, कुछ समय बाद जो है इसे जो सपोर्ट करने वाले लोग थे वो धीरे-धीरे कम होने लगे, मतलब कि इसे कोई सपोर्ट नहीं कर रहा था। आखिर कारण क्या था? After some time the support of people wanted went down, मतलब कि धीरे-धीरे कम होते गया, ठीक है। आखिर उसका कारण क्या था कि Tsar refuse to consult the main parties in Duma.
अब देखिए इसका क्या मतलब है। पिछले वीडियो में हमने पढ़ा था कि तीन डूमा इलेक्ट होती हैं। सबसे पहला डूमा इलेक्ट होता है जब 1905 का रिवोल्यूशन होता है तो उसके बाद एक डूमा इलेक्ट होता है, लेकिन 75 दिन के अंदर उसे भी आ, मतलब कि रिजॉल्व कर देता है। फिर सेकंड डूमा इलेक्ट होता है, उसे भी कुछ दिनों के अंदर ही बंद कर देता है। और थर्ड डूमा इलेक्ट करता है जिसमें कंजर्वेटिव पॉलिटिशियन को भर देता है। लेकिन अब क्या कर रहा है कि जो ज़ार निकोलस सेकेंड, अब देखिए पार्लियामेंट पार्टी बनाए तो ऐसा तो है नहीं कि पार्लियामेंट पार्टी आखिर बनाए किस लिए है, ताकि उनके भी निर्णय को माने, वो भी जो डिसीजंस लेती है उसे भी आ, समझे। लेकिन यहाँ पर फिर से क्या हुआ कि ज़ार निकोलस जो सेकेंड था वो जो डूमा के पार्टीज थे उनसे कंसल्ट करना बंद कर दिया। जो पार्लियामेंट पार्टीज थी उनसे कंसल्ट, उनके साथ मतलब कि कोई डिसीजंस नहीं लेता था। फिर से जो मतलब कि अपनी मनमानी कर सकते हैं, एक तरह से सबसे आसान वर्ड है मनमानी समझ लीजिए। फिर से मन चाहा जो भी डिसीजन जो भी करना चाहता था वो अपना लागू कर देता था, ठीक है। तो इससे लोगों को लगने लगा कि आखिर पार्लियामेंट पार्टी, पार्लियामेंट जो है वो बनाने का मतलब क्या रह गया, डूमा इलेक्ट करने का मतलब क्या क्या रह गया, केवल दिखावे के लिए जब आखिर सारे डिसीजन यही ले रहे हैं और सारे मतलब कि फिर से वही सब कुछ कर रहे हैं, तो आखिर पॉलिटिकल पार्टी जो पॉलिटिकल पार्टी जो डूमा है वो या फिर पार्लियामेंट जो है उसे बनाने का मतलब क्या रहेगा, ठीक है। जिसकी वजह से लोग इसके जो सपोर्ट थे, सपोर्ट थी बहुत ही धीरे धीरे कम होती गई, ठीक है। Rasputin mode of the autocracy unpopular. Rasputin कौन था? A monk who was adviser to Tsar. जो देखिए जो ये डूमा था, डूमा जो बना था इसी में, इसी में जो इसका मतलब कि कह सकते हैं मेन लीडर की तरफ से था वो था रासपुतिन, जो कि इसको एडवाइसर शाह निकोलस के एडवाइसर से इसे एडवाइस करते थे, ठीक है। लेकिन क्या जब डूमा में कंसल्ट करने बंद कर दिए तो जिसकी वजह से ये इसे फिर से मतलब कि इनके ऑटोक्रेसी, ऑटोक्रेसी जो मतलब कि फिर से करने लगे, जिसके इन्हें बहुत ही अनपॉपुलर बना दिया, ठीक है। शाह निकोलस के बहुत ही अनपॉपुलर बना दिया, क्योंकि रासपुतिन जो थे इनके बिल्कुल ही खिलाफ हो गए कि आखिर ये हमें इलेक्ट करके करवा क्या रहे हैं, जब आखिर सब डिसीजंस इन्हें ही लेना है, तो इनके मतलब कि पूरे तरह से इनके बिल्कुल ही खिलाफ हो गए, ठीक है। German origin of the Tsarina Alexandra, तो यहाँ पर देखिए ये गलत है, यहाँ पर काट दीजिएगा कि वाइफ वाइफ कोई नहीं थी, वाइफ के बारे में यहाँ पर इनकी जिक्र ही नहीं है, वह मैंने यहाँ पर नोट्स में कोई गलती हो गया है। तो देखिए जो सबसे पहले यहाँ पर इस लाइन को भी छोड़ दीजिए, यहाँ तक आपको समझ में आ गया ना कि रासपुतिन कौन था। रासपुतिन जो था वो डूमा का ही एक मेंबर, डूमा के ही मतलब के साथ लीडर थे, जो कि शाह निकोलस सेकेंड के ऑटोक्रेसी होने जाने हो जाने की वजह से उनको मतलब कि उन्हें बहुत ही कह सकते हैं उनके बिल्कुल ही खिलाफ हो गए थे कि आखिर हम, हमें आखिर इस इलेक्टेड पार्लियामेंट को इलेक्ट करने का फ़ायदा ही क्या है जब आप सारे डिसीजंस आप खुद ले रहे हैं, ठीक है। Army in the first world war fought from the two direction. अब देखिए First World War जो हो रहा था वो दो डायरेक्शन में हो रहा था, ठीक है। Eastern direction battle by leaving large consulative and western direction the western army fought from the trenches strange along the eastern France. अब देखिए क्या हो रहा था, जो रसिया की आर्मीज थी वो First World War में दो तरफ से लड़ रही थी, ठीक है। क्योंकि देखिए जो रसिया है रसिया है, यहाँ पर इसके कहीं जर्मनी है, ठीक है, इसके यहाँ पर जर्मनी है। तो जर्मनी से तो ईस्ट में लड़ ही रहा था, वेस्ट में भी इससे लड़ना पड़ रहा था, क्योंकि जो अदर कंट्री जो थी वो वेस्ट से इस पर अटैक कर रही थी, जिसकी वजह से दोनों तरफ आर्मी को रखना पड़ता था, ठीक है। अब देखिए इम्पैक्ट, अब देखिए बात करते हैं कि आखिर इस First World War का इम्पैक्ट क्या पड़ा, ठीक है। First World War के रसिया के रसिया के इकोनॉमिक पर इम्पैक्ट क्या पड़ा, तो देखिए बहुत ही बुरा इम्पैक्ट पड़ा था First World War के, First World War का। देखिए कैसे हुआ था, तो जो रशियन आर्मी थी वो lost badly in Germany and Austria. देखिए क्या हो रहा है कि जो रसिया की आर्मीज थी वो जर्मनी और ऑस्ट्रिया से बहुत ही बुरी तरह हार चुकी थी। अब देखिए आप सोच रहे होंगे कि मैंने अभी बताया कि 1918 में 1918 में एलाइड पावर जीत जाती है, एलाइड पावर में रसिया होती है, तो आखिर ये कैसे हारी, ठीक है। तो यहाँ पर देखिए मैं वही बताने की कोशिश कर रहा हूँ कि पिछले आगे अगले चैप्टर में आपको एकदम बिल्कुल ये क्लियर हो जाएगा। तो देखिए जो रसिया थी, देखिए जो अलाइड पावर है, सबसे पहले इस बात को याद रखिए कि जो सेंट्रल पावर है, सेंट्रल पावर अलाइड पावर बहुत ही कंफ्यूजन हो जा रहा है। तो सेंट्रल पावर मतलब कि जो जर्मनी और ऑस्ट्रिया और जो तुर्की है, ये कह सकते हैं कि ये फ्रांस और रसिया के नाक में दम करके रखी थी, मतलब कि उनको एकदम बिल्कुल ही हराने के नौबत पे ला देती है। लेकिन जब 1970 में यूएसए की एंट्री होती है वॉर में, जिसकी वजह से पूरा वार का तख्त ही पलट जाता है, पूरा वार जो है वो पलट जाता है, कुछ उल्टा हो जाता है। मतलब कि पहले लग रहा था कि फ्रांस जो एलाइड पावर है वो हार जाएगी, लेकिन यूएसए की एंट्री के बाद जो सेंट्रल पावर है उसे हार जाना पड़ता है। तो यहाँ पर क्या हो रहा है, रसिया की आर्मी जो है ये अभी 1917 क्या मतलब कि 17 से पहले ही है, ठीक है, 17 मतलब कि स्टार्टिंग में ही, मतलब कि जब ये रसिया की आर्मी हारती है उनसे तभी यूएसए जो है एंट्री लेता है। तो देखिए Russia army lost badly in Germany and Austria, तो जो रसिया की आर्मी है वो जर्मनी और ऑस्ट्रिया से बहुत ही बुरी तरह से हार जाती है। सेवन मिलियन कंसुलेटिव मतलब कि सात मिलियन कंसुलेटिव जो है वो मारे जाते हैं, ठीक है। अब देखिए the Russian army destroy the crops and building to prevent the enemy from being able to live off land. अब देखिए यहाँ पर हो क्या रहा है, सबसे पहले यहाँ पर देखिए मैं आपको डायग्राम से समझाता हूँ, ठीक है। ये मान लीजिए है, कौन है ये, रसिया की आर्मी, केवल इतने ही नहीं है बहुत सारे। मान लीजिए ये रसिया की आर्मी, ये है जर्मनी की आर्मी, जर्मनी ऑस्ट्रिया जो तुर्की जो भी है, ठीक है। तो क्या होता है कि ये जो है बहुत ही बहुत ही बुरी तरह इन ये देखिए रसिया की है, रसिया का आर्मी है और ये जर्मनी की आर्मी है। तो जो रसिया की आर्मी है ये बहुत ही बुरी तरह से हार जाती है, ठीक है, इनसे हार जाती है, जिसकी वजह से क्या होता है कि रसिया की आर्मी को भागना पड़ जाता है, ठीक है, रसिया की आर्मी को भागना पड़ जाता है। और ये क्या करते हैं, इन्हें इनका पीछा करते हैं, ठीक है। रसिया जर्मनी की आर्मी जो है वो रसिया की आर्मी की पीछा करती है। तो ये अपने जब कंट्रीज़ में भागते हैं, जब रसिया में आते हैं, ठीक है, रसिया में आते हैं तो ये क्या करते हैं, रास्ते में इन्हें जितने भी बिल्डिंग्स या फिर क्रॉप्स वगैरह जितने भी दिखते हैं उन सभी को डिस्ट्रॉय करते जाते हैं। किस लिए डिस्ट्रॉय करते हैं? ताकि जो जर्मनी की आर्मी इनका पीछा कर रही है, जो जर्मनी की आर्मी इनको पीछा कर रहा है, इन्हें कुछ मिले ना, इन्हें कुछ मिले ना रहने के लिए, इन्हें कुछ मिले ना रहने के लिए, कुछ खाने पीने के लिए ना मिले, जिससे अपने आप खुद ये भाग जाएँगे, ठीक है, इनको कुछ मिले ना, ठीक है, जिससे ये अपने आप भाग गए जाते हैं। तो देखिए इसके इससे होता क्या है कि रसिया की आर्मी को मतलब कि रसिया की आर्मी जो अपने ही क्रॉप्स को, अपने ही देश के, अपने ही कंट्रीज़ के क्रॉप्स को डिस्ट्रॉय कर देती है, बिल्डिंग्स को जो डिस्ट्रॉय कर देती है, इससे मतलब कि इनेमी को तो ये नहीं रोक पाते हैं, लेकिन इससे एक और बहुत ही बड़ी समस्या खड़ी आती जाती है। वो क्या थी कि लगभग तीन मिलियन, तीन मिलियन रसिया के जनता जो है वो बेघर हो जाते हैं, सड़क पे आ जाते हैं, मतलब कि उनका घर वगैरह जो है ये सारे लोग तोड़ डालते हैं, घर वगैरह तोड़ देते हैं, फसल बर्बाद कर देते हैं। और किसके लिए कर रहे थे? ताकि जर्मनी की आर्मी को रोक पाए, लेकिन वो तो रुकती है नहीं। और क्या करते हैं उल्टा ही क्या होता है, इनके ही जनता को मतलब कि इनके ही पॉपुले पीपल्स के लिए जो है वो नुकसान हो जाता है, जिसकी वजह से ये लोग बिल्कुल ही मतलब कि इसके खिलाफ हो जाते हैं, सार निकोलस सेकंड के बहुत ही ज़्यादा खिलाफ हो जाते हैं। और इससे मतलब कि अब इन्हें लगता है कि एक तो मतलब कि वैसे ही बहुत सारे डिसीजंस लेते करते बहुत ही वैसे ही ऑटोक्रेटिक है और वैसे ही बहुत ही करप्ट है, और एक तो हमारा फसल बर्बाद कर दे रहे हैं, घर बर्बाद कर रहे हैं, वार लड़ने जा रहे हैं हमसे और भुगतना पड़ रहा है हमको, ठीक है, वार लड़ रहे हैं अपने ताकि पॉपुलर रखें और भुगतना पड़ रहा है हमको, ठीक है। तो ये मतलब कि इस तरह से मतलब कि रसिया के जो पॉपुलेशन थी उनको बहुत ही ज़्यादा भुगतना पड़ा था। अब केवल इतना ही नहीं, इंडस्ट्री इंडस्ट्रीज वगैरह जो थी उसके भी आ, उसको भी बहुत ही ज़्यादा मतलब कि कह सकते हैं कि कठिनाइयाँ उठानी पड़ी थी। ये तो चीज़ कि मतलब कि लोगों को क्या कठिनाइयाँ उठानी पड़ी, ठीक है। अब इंडस्ट्रीज़ भी बंद हो गई थी। अब कैसे हुआ था, war also affect the industries, industries को भी वार का वार अफेक्ट किया था। कैसे किया था, तो देखिए German block the Baltic Sea. अब जर्मनी क्या करती है, बाल्टिक सी को ब्लॉक कर देती है। तो मैं आपको बता देता हूँ कि देखिए जो ये मान लीजिए ये जर्मनी है और ये है रसिया, ठीक है, रसिया है, तो यहाँ पर से बाल्टिक सी एक होते हुए गुजरती है, ठीक है, बाल्टिक सी होते हुए गुजरती है। तो रसिया जर्मनी जो है ये इसे ब्लॉक कर देती है। इससे मतलब कि जो बाल्टिक सी क्या है, बाल्टिक सी से ये ट्रांसपोर्ट जो है रॉ मटेरियल जो है, देखिए रसिया क्या करती है, बाल्टिक सी से सीप में उतर कर दूसरे कंट्रीज से, दूसरे कंट्रीज से, अदर कंट्रीज से, यहाँ पर अदर कंट्रीज जो है उनसे रॉ मटेरियल को लेती है, ये बाल्टिक सी है। लेकिन जर्मनी क्या करती है, इसे ब्लॉक कर देती है कि आप इससे यहाँ से कुछ भी नहीं ले जा सकते हैं, क्योंकि इनके बीच में पड़ती है, जिसकी वजह से कोई भी रॉ मटेरियल जर्मनी में ट्रांसफ़र ही नहीं होता है। देखिए German block the Baltic Sea from sea routes supply of raw material in the Russia. और उसी सी रूट से रसिया में रॉ मटेरियल का सप्लाई होता था। सी रूट क्या होता है, मतलब कि जिससे अलग अलग कंट्रीज कनेक्टेड होते हैं, जहाँ से अलग अलग कंट्रीज से हम मतलब कि जाकर वहाँ पर पहुँच सकते हैं। तो यहाँ से उससे व्यापार व्यापार करती थी, रॉ मटेरियल्स लाते थे, लेकिन जब ब्लॉक कर दिया तो जिसकी वजह से कोई भी शिप वगैरह वहाँ से ट्रांसपोर्ट ही नहीं हो पा रहा था। तो इससे वजह से बहुत ही मतलब कि जब कोई रॉ मटेरियल आया ही नहीं तो इंडस्ट्रीज़ कहाँ से चलेंगे, इंडस्ट्रीज़ की क्या ज़रूरत चले, क्या ज़रूरत है, रॉ मटेरियल को ज़रूरत होता है, रॉ मटेरियल का बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी है इंडस्ट्रीज़ को चलने के लिए, क्योंकि जब रॉ मटेरियल नहीं रहेंगे तो वो प्रोडक्शन किस चीज़ का करेंगे, जिसकी वजह से प्रोडक्शन जो है वो बिल्कुल ही कम हो गया। अब जब प्रोडक्शन ही नहीं हो रहा था तो लेबर्स को क्या दिया जाए और क्या किया, तो देखिए जो जब बाल्टिक सी ब्लॉक होता है जिसकी वजह से कोई भी सप्लाई नहीं होता है, कोई भी सप्लाई नहीं होता, सप्लाई बंद हो जाता है, कोई भी रॉ मटेरियल आता नहीं है, जिसकी वजह से इंडस्ट्रीज बंद हो जाती है, इंडस्ट्रीज चलना बंद हो जाती है। और उसकी वजह से क्या होता है कि जब इंडस्ट्रीज बंद हो जाती हैं तो लेबर्स के भी शॉर्टेज, मतलब एक तरह से देखो अब इंडस्ट्रीज बंद हो गया तो इसका मतलब ये नहीं है कि मतलब कि लोग और दूसरे काम नहीं कर सकते हैं। इंडस्ट्रीज बंद हो जाती है तो उसके बाद लोग खेत में भी काम कर सकते हैं, तो प्रोडक्शन बढ़ा सकते हैं। लेकिन यहाँ पर तो लेबर्स की भी कमी थी, खेत में भी काम करने के लिए लेबर की ज़रूरत है, तो खेत में काम करने के लिए लेबर्स की भी कमी है। अब लेबर्स कहाँ कैसे कम हो गए भाई, लेबर्स कैसे कम हो गए, क्योंकि बहुत सारे लोग तो युद्ध पर चले गए हैं ना, बहुत सारे लोग तो, बहुत सारे लेबर्स जो हैं वो वॉर में चले गए हैं लड़ाई करने। तो यहाँ पर मतलब कि हर तरह से कह सकते हैं कि रास्ता बंद हो गया। एक तो इंडस्ट्रीज़ में प्रोडक्शन नहीं हो पा रहा है, ना ना तो खेती करने के लिए लेबर है उतने सफिशियंट कि वो प्रोडक्शन कर सकें, जिसकी वजह से बहुत ही ज़्यादा कह सकते हैं कि बुरी कंडीशन आ गई थी जर्मनी में फूड की, आ, मतलब कि इनिशियल जो मतलब कि जो इसेंशियल गुड्स हैं उन सभी चीज़ें की बहुत सी ज़्यादा शॉर्टेज आ गई थी, ठीक है, स्कैरसिटी आ गई थी, ठीक है। This lead to the scarcity of bread and flour for the people in cities, मतलब कि इसकी वजह से मतलब कि ब्रेड और आ, मतलब कि आटा वगैरह की बहुत ही ज़्यादा कमी हो गई थी पूरे सिटी में, कह सकते हैं पूरे रसिया में, और मतलब कि शहर के इलाकों में तो बहुत ही ज़्यादा हो गई थी। गांव के इलाकों में मतलब कि कुछ लोग तो जो थे वो अपना खेती वगैरह कर भी लेते थे, लेकिन शहर में कुछ लोग छत पे तो मतलब कि उगाएंगे नहीं ना, तो इसकी वजह से शहर वालों, शहर के लोग जो अर्बन एरियाज़ के लोग थे उनको बहुत ही ज़्यादा दिक्कत उठानी पड़ रही थी, ठीक है। अब इसके बाद हम पढ़ेंगे the February revolution. तो चलिए मिलते हैं अगले वीडियो में। इस टॉपिक में जो भी आपको डाउट है आप कमेंट करके बता दीजिएगा, हम फिर से आपको बता देंगे। वैसे बहुत ही कह सकते हैं कि थोड़ा मतलब कि टफ टॉपिक था ही। तो चलिए मिलते हैं अगले वीडियो में, धन्यवाद।